नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम ट्रेंडिंग स्पोर्ट्स में। मैं हूं आपके साथ अभिलाष। इस खास प्रोग्राम में हम बात करते हैं उन खबरों के बारे में जो ट्रेंड में रहती हैं। आपको बता दें कि भारतीय टीम इन दिनों ऑस्ट्रेलिया दौरे पर है और ऑस्ट्रेलिया दौरे को लेकर कई तरह की खबरें सामने आ रही हैं, जहां पर भारत ने हाल ही में क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया 11 के खिलाफ एक प्रैक्टिस मैच खेला। अपॉर्चुनिटी थी मुरली विजय के लिए, इंग्लैंड में ड्रॉप हुए थे, उसके बाद टीम में वापस आए, बेहतरीन प्रदर्शन किया और एक अच्छा शतक जड़ा। 129 रनों की पारी खेली महज 132 गेंदों में और कहीं ना कहीं ये दर्शा दिया कि ऑस्ट्रेलियाई टीम को एक चैलेंज की तरह ले सकती है भारतीय टीम। पृथ्वी शॉ के चोटिल हो जाने के बाद साफ तौर पर यह देखा जा सकता था कि यहाँ पर किस तरह से प्रदर्शन करती है भारतीय टीम, क्योंकि पृथ्वी शॉ के चोटिल होने के बाद कहीं ना कहीं डिपेंड कर रहा था कि भारतीय टीम प्रदर्शन कैसा करेगी। अब जो सवाल उठा है वो ये उठा है कि क्या भारत को अपना सही ओपनिंग कॉम्बिनेशन मिल चुका है, क्योंकि जिस तरह से kl rahul ने 62 रनों की पारी जरूर खेली, कॉन्फिडेंस जरूर बिल्डअप हुआ होगा, लेकिन इस साल kl rahul का प्रदर्शन जो है उस किस्म का नहीं रहा है जिस तरह के प्रदर्शन की जो है जरूरत रही है भारतीय टीम को। अब उम्मीद यही है कि भारतीय टीम किस तरह से प्रदर्शन करती है। बहरहाल आपको बता दें कि इस सीरीज के शुरू होने से पहले जुबानी जंग शुरू हो चुकी है। टीम्स जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर दाव लगा रही हैं। कई खिलाड़ियों ने विराट को बेहतर बताया, कई खिलाड़ियों ने टीम इंडिया को बेहतर बताया, कई खिलाड़ियों ने ऑस्ट्रेलियन पेस अटैक को मजबूत बताया और कई लोगों ने यह भी कहा है कि विराट को पूरी तरह से रोकेगा ऑस्ट्रेलिया। यानी कि भविष्यवाणी और एक प्रेडिक्शन अलग तरीके से शुरू हो चुकी है। अब देखना दिलचस्प होगा कि किस तरह से टीमें जो है वो प्रदर्शन करती हैं। बहरहाल बता दें आपको कि महेंद्र सिंह धोनी ने टेनिस टूर्नामेंट जीता है। जी हाँ, टेनिस टूर्नामेंट का फाइनल जीता है और अवार्ड लिया है भाई। अब क्रिकेट छोड़कर महेंद्र सिंह धोनी टेनिस में भी हाथ आजमा रहे हैं और कहीं ना कहीं प्रदर्शन जो है वो बेहतरीन तरीके से वो दे रहे हैं। डिपेंड करता है कि जिस तरह से महेंद्र सिंह धोनी का जो प्रदर्शन रहा है टेनिस में, क्या वो अपने क्रिकेट में कंटिन्यू रख पाएंगे, क्योंकि दमदार है, अच्छे कीपर हैं और उम्मीद करते हैं कि विश्व कप तक उनकी फॉर्म वापस आ जाए। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं, ले चलते हैं आपको अपनी इस खास रिपोर्ट की ओर। आप देखिए क्या है आज की ट्रेंडिंग स्पोर्ट्स न्यूज़। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 4 टेस्ट मैचों की सीरीज 6 दिसंबर से खेली जानी है। ऐसे में इस सीरीज को लेकर हर कोई अपना अपना प्रेडिक्शन दे रहा है। बड़ी बात यह है कि भारत के स्टार तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने भी अब बड़ा बयान दे दिया है। जी हां, आपको बता दें कि महज एक ओवर में ही जसप्रीत बुमराह ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपना पहला विकेट ले लिया। हालांकि ज्यादा गेंदबाजी नहीं की उन्होंने प्रैक्टिस मैच में, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बुमराह को टीम इंडिया का एक तुरुप का पत्ता बताया जा रहा है। ऐसे में बुमराह ने साफ तौर पर ऑस्ट्रेलियाई टीम को चेतावनी दे दी है।
जी हां, खबरों की माने तो बुमराह ने हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के एक लोकल मीडिया को दिए इंटरव्यू में साफ तौर पर कहा कि इस बार ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हमारी दावेदारी मजबूत है और अगर हम बेहतर गेंदबाजी और बेहतर बल्लेबाजी करेंगे तो हम आसानी से जीत दर्ज कर सकते हैं। बुमराह ने भी कहा कि हमारी टीम के पास वो दम है जो हम ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में सिर्फ सीरीज ही नहीं बल्कि 4-0 से क्लीन स्वीप भी कर सकते हैं। यानी कि साफ तौर पर जसप्रीत बुमराह ने ऑस्ट्रेलिया को चेतावनी दे दी है। अब देखना दिलचस्प होगा कि बुमराह का ये बयान ऑस्ट्रेलियाई टीम को रास आता है या नहीं। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 6 दिसंबर से 4 टेस्ट मैचों की सीरीज शुरू होने जा रही है, जहां पर टीम इंडिया अपना दबदबा बरकरार रखने के लिए उतरेगी। बड़ी बात यह है कि प्रैक्टिस मैच में टीम इंडिया के लिए एक बड़ा पॉजिटिव सामने आया है। जी हां, खबरों की माने तो यहां पर टीम इंडिया काफी जबरदस्त तैयारी कर रही है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, लेकिन बड़ी बात यह है कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज से पहले प्रैक्टिस मैच में मुरली विजय ने शतक जड़कर यह टंका बजा दिया कि भारत का स्टार ओपनर अब वापस आ चुका है। दरअसल पृथ्वी शॉ के चोटिल हो जाने के बाद ऐसा लग रहा था कि kl rahul के साथ कौन ओपनिंग करेगा, लेकिन अब kl rahul फॉर्म में तो आ गए हैं, लेकिन मुरली विजय की शानदार शतकीय पारी ने यह तय कर दिया है कि भारत के लिए वो अब रन्स बनाएंगे। साथ ही मुरली विजय ने यह भी कह दिया कि उन्हें ऑस्ट्रेलिया की पिचेस पसंद आती हैं और उनके गेम को सूट करती है। अब देखना दिलचस्प होगा कि मुरली विजय कैसा प्रदर्शन करते हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 6 दिसंबर से टेस्ट सीरीज शुरू होने जा रही है और इस महामुकाबले को लेकर हर कोई बेसब्री से इंतजार कर रहा है। ऑस्ट्रेलिया जहां अपने क्रिकेट इतिहास के सबसे कमजोर फेज देख रहा है, वहीं भारत के पास मौका है पहली बार ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में सीरीज हराने का। बड़ी बात यह है कि सीरीज से ठीक पहले जुबानी जंग तो शुरू हो चुकी है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान ने टीम इंडिया के मौजूदा कप्तान virat kohli की जमकर तारीफ की। स्टीव वॉ ने साफ तौर पर कहा कि virat kohli एक महान खिलाड़ी हैं और उन्हें खेलते देखना एक बहुत अच्छा अनुभव है। साथ ही स्टीव वॉ ने यह भी कहा कि virat kohli इस बार ऑस्ट्रेलिया में ज्यादा से ज्यादा रन्स बनाएंगे और ऑस्ट्रेलियाई टीम को बैकफुट पर ढकेलेंगे। विराट को ऑस्ट्रेलिया अगर रोकना चाहेगा तो विराट को नहीं रोक पाएगा, क्योंकि विराट जिस तरह की फॉर्म में है उस फॉर्म में होना एक अलग तरह का कैरेक्टर दर्शाता है और उनमें जो जीत का एक हुनर है वो कहीं ना कहीं बाकी खिलाड़ियों को भी सीखना पड़ेगा। यानी कि स्टीव वॉ ने विराट की तारीफ करके टीम इंडिया को जीत का दावेदार बता दिया। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाली 4 टेस्ट मैचों की टेस्ट सीरीज को लेकर जुबानी जंग शुरू हो चुकी है, जहां पर ऑस्ट्रेलिया के कई दिग्गज खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया को जीत का प्रबल दावेदार बता रहे हैं। वहीं भारतीय कप्तान virat kohli की सेना को एक अलग तरह का प्रदर्शन करना होगा, ये कहा है टीम इंडिया के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली ने। जी हां, खबरों की माने तो दादा ने कहा कि विराट की टीम जीत की प्रबल दावेदार है और अगर विराट की टीम की बल्लेबाजी अच्छी होती है, यानी कि टीम इंडिया की बल्लेबाजी अच्छी होती है और बल्लेबाज रन बनाते हैं, तो टीम इंडिया आसानी से ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हरा सकती है।
सौरव गांगुली ने कहा कि इस टीम में वो मादा है जो इंग्लैंड को इंग्लैंड में भी हरा सकती थी, लेकिन इनके बल्लेबाजों ने इनका साथ नहीं दिया। अब ऑस्ट्रेलिया में अगर कुछ ऐसा हुआ तो ऑस्ट्रेलिया भारत को हरा देगा, लेकिन अगर बल्लेबाजों ने अपना प्रदर्शन कर दिया तो भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया को बहुत बुरा धोने वाली है। यानी अब देखना दिलचस्प होगा कि दादा की ये भविष्यवाणी क्या टीम इंडिया को बूस्टअप करने के काम आती है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 4 टेस्ट मैचों की सीरीज 6 दिसंबर से शुरू होने जा रही है, जहां पर टीम इंडिया का पलड़ा जो है वो भारी माना जा रहा है, क्योंकि ऑस्ट्रेलियाई टीम कंपैरेटिवली थोड़ा सा वीक नजर आ रही है भारत के सामने। ऐसे में भारत के पास इस बार सुनहरा मौका है ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हराने का। अब भाई भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच सीरीज हो और स्लजिंग और छींटाकशी की बातें ना हो, ऐसा हो सकता है क्या? दरअसल आपको बता दें कि virat kohli और ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों के बीच झड़प हम कई बार देख चुके हैं, लेकिन हाल ही में कप्तान कोहली ने एक ऐसा बयान दिया है जिसे सुनकर हर कोई हैरान रह गया। कप्तान कोहली ने हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के एक लोकल मीडिया को दिए इंटरव्यू में साफ तौर पर कहा कि ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों से हमारा कोई झगड़ा नहीं है और सीरीज में हम कोई छींटाकशी नहीं करेंगे। अगर हम प्रोवोक करेंगे तो आप हमें ज़रूर बोलिएगा, लेकिन अगर ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी हमें प्रोवोक करते हैं तो फिर हम भी उनका जवाब देंगे, हमें जवाब देना आता है। यानी कि विराट इस सीरीज को शांति से खेलना चाहते हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या विराट वाकई शांति से खेलेंगे। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 6 दिसंबर से 4 टेस्ट मैचों की सीरीज खेली जानी है। ऐसे में सीरीज को लेकर हर कोई एक्साइटेड है। कोई भारत की जीत की प्रेडिक्शन दे रहा है तो कोई ऑस्ट्रेलिया को जीत का दावेदार बता रहा है। ऐसे में इस टेस्ट सीरीज को लेकर ऑस्ट्रेलिया के पूर्व खिलाड़ी शेन वॉटसन ने बड़ा बयान दिया है। जी हां, खबरों की माने तो वॉटसन ने साफ तौर पर कहा कि इस बार ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत का जीतने का सुनहरा मौका है। ऑस्ट्रेलिया अब तक का सबसे खराब टीम का अटैक है, ऐसे में ऑस्ट्रेलिया को हराना भारत के लिए आसान होगा। वॉटसन ने भी कहा कि विराट तो वहां पर रन बनाएंगे ही, लेकिन विराट के साथ कई ऐसे बल्लेबाज हैं जो भारत के साथ बेहतर तरीके से मैच जिता सकते हैं और ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों को मुश्किल में डाल सकते हैं। यानी कि साफ तौर पर वॉटसन ने भविष्यवाणी कर दी है कि इस बार भारत ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हराएगा और पहली बार ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट सीरीज जीत का सपना साकार करेगा। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 6 दिसंबर से शुरू हो रही टेस्ट सीरीज से पहले प्रैक्टिस मैच खेला गया भारत और क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया 11 के बीच। दरअसल आपको बता दें कि पृथ्वी शॉ के चोटिल हो जाने के बाद लगातार ये सवाल सामने आ रहे थे कि आखिर भारत की ओपनिंग जोड़ी कौन सी होगी, क्या rohit sharma और kl rahul opening करेंगे या फिर मुरली विजय और kl rahul. लेकिन इन सबका जवाब देते हुए दूसरी पारी में मुरली विजय ने एक शानदार शतक जड़ा। इंग्लैंड दौरे पर ड्रॉप होने के बाद मुरली विजय को ऑस्ट्रेलिया दौरे पर मौका दिया गया। पहली पारी में बिल्कुल भी प्रैक्टिस नहीं की थी मुरली विजय ने, लेकिन दूसरी पारी में उन्होंने 132 गेंदों में 129 रनों की जानदार पारी खेली। लेकिन आपको बता दें कि मुरली विजय ने एक ही ओवर में अपना शतक पूरा किया। अब आप ये सोच रहे होंगे कि एक ओवर में शतक कैसे पूरा हो सकता है। दरअसल मुरली विजय 74 रनों पर बल्लेबाजी कर रहे थे, तभी एक गेंदबाज को क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया की तरफ से लाया गया। उस ओवर में मुरली विजय ने 26 रन ठोके और अपना शतक पूरा किया।
मुरली विजय फॉर्म में तो आ गए हैं, अब ये देखना है कि क्या ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज में वो फॉर्म को कंटिन्यू रख पाते हैं। तो देखा आपने आज की ट्रेंडिंग खबरों से हमने आपको रूबरू कराया। अब उम्मीद यही है कि भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया की धरती पर बेहतर प्रदर्शन करे और जो भी अपडेट होगी वो हम आप तक जरूर लेकर आएंगे। फिलहाल हमें दे दीजिए इजाजत और हाँ, हमारे चैनल next9sports को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।